Hello everyone, welcome to Learner Bee Extra. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम Class9th Maths की बुक का चैप्टर सेवन Exercise 7.2 का क्वेश्चन सेवन और एट देखेंगे और इसके साथ हमारी ये वाली एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। अगर आप लोगों को अच्छा लगता है चैनल तो सब्सक्राइब ज़रूर करिए और वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक भी इसको ज़रूर करिएगा। इससे पहले के सारे चैप्टर्स और एक्सरसाइजेस कवर्ड हैं। क्वेश्चन सेवन है, A B C is a right angle triangle. A B C जो है वो राइट एंगल ट्रायंगल है, ठीक है। राइट एंगल ट्रायंगल का मतलब होता है कि नाइन्टी डिग्री है, उसमें एक मतलब तीन एंगल्स है उसमें से एक नाइन्टी डिग्री है, तो ए ये वाला हमें दे रखा है कि नाइन्टी डिग्री है और हमें ये भी गिवन है कि A B is equals to A C है, यानी कि ये वाली लाइन और ये ये आपस में इक्वल हैं। हम लोगों को बी और सी यानी कि एंगल बी और एंगल सी को हम लोगों को फाइंड आउट करना है। हमें ये वाला एंगल पता है कि ये नाइन्टी डिग्री है, तो ये वाला और ये वाला हमें निकालना है। देखो तो अब सबसे पहले हम क्वेश्चन में लिखते हैं कि क्या गिवन है। गिवन है कि ए नाइन्टी डिग्री है और ए और ए बी और ए सी इक्वल हैं। अब एक प्रॉपर्टी होती है कि अगर दो लाइंस इक्वल है ना तो उनके सामने पड़ने वाले, इस वाली लाइन के सामने कौन सा एंगल पड़ रहा है, ये वाला, इस वाली लाइन के सामने कौन सा एंगल पड़ रहा है, ये वाला, तो ये दोनों एंगल्स भी क्या होंगे आपस में, इक्वल ही होंगे। ये चीज़ याद रखनी है। तो इसलिए एंगल बी और एंगल सी यानी कि एंगल बी ये वाला और ये वाला एंगल आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। अब हमें एक चीज़ पता है कि जो भी, जैसे कि ये ट्रायंगल है, ठीक है, इसमें ये एंगल सी है, ये एंगल ए है, ये बी है और ये वाला सी है। अब हमें ये नाइन्टी डिग्री पता है और हम लोगों को एक चीज़ ये भी पता है कि ट्रायंगल सम प्रॉपर्टी होती है, यानी कि angle A plus angle B plus angle C is equals to क्या होगा, वन एटी डिग्री होगा। ये क्या होता है, sum of all, sum of interior angle, जो अंदर वाले एंगल्स होते हैं ना, इन सबका सम क्या होता है, इन सबका सम होता है one eighty degree, sum of interior angles of triangle, ठीक है, sum of interior angle of a triangle one eighty होता है। तो हमें ए पता है कि नाइन्टी है और हमें पता है कि angle B is equals to angle C है। ये ही तो अभी हमने देखा था कि ये दोनों इक्वल हैं क्योंकि दो साइड्स के सामने वाले एंगल्स भी आपस में इक्वल होते हैं। इक्वल साइड, अगर ये साइड इसके इक्वल है तो ये वाला एंगल इस वाले एंगल के इक्वल होगा, ये प्रॉपर्टी होती है। तो बी और सी दोनों के दोनों इक्वल है तो angle B is equals to angle C is equals to हम एक्स मान लें, ठीक है। तो एंगल बी की जगह भी मैं क्या रख दूँ, एक्स रख देती हूँ, एंगल सी की जगह भी एक्स रख देती हूँ, तो ये हो जाएगा वन एटी। नाइन्टी, ठीक है, नाइन्टी को अब मैं क्या करूँ, मैं इक्वल टू से इस तरफ भेज दूँ, तो इक्वल टू से इस तरफ जा कर के नाइन्टी क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा क्योंकि इधर प्लस में है, वन एटी माइनस नाइन्टी, और दो एक्स थे तो एक्स प्लस एक्स क्या हो जाएगा, टू एक्स हो जाएगा। वन एटी में से नाइन्टी जाएगा तो नाइन्टी बचेगा, इधर बचा टू एक्स। अब एक्स को मैं अकेला छोड़ दूँ और एक्स टू के साथ मल्टीप्लाई में है तो इक्वल टू से दूसरी तरफ जा कर के डिवाइड, तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा 45। तो x की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू आ गई 45। और x को मैंने किसके बराबर माना था, यहाँ पर माना था बी सी, दोनों के दोनों x हैं। तो इसका मतलब angle B is equals to angle C is equals to क्या है, 45 है। तो B और C हमारे 45 आ गए। तो इसमें हमारा ये जो क्वेश्चन था इसमें हम लोगों को ये 90 पता था, ये दोनों साइड इक्वल पता थी, तो इक्वल साइड के सामने वाले एंगल्स भी इक्वल होते हैं। इसको भी x माना, इसको भी x माना, तो x plus x plus ninety, क्योंकि हमें पता है कि तीनों के तीनों एंगल्स का सम 180 होता है, तो हम लोगों ने निकाल लिया x की वैल्यू 45, यानी कि ए बी सी दोनों, ए सॉरी ए 90 है, बी और सी 45। तो अब हम लोग देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखो बच्चों, ये जो क्वेश्चन नंबर 8 है ये इजी भी है और बहुत इंपॉर्टेंट भी है, एग्जाम में बहुत ज़्यादा आता है। इसमें हम लोगों को बोला गया है कि हमें शो करना है, show that angles of an equilateral triangle are 60 degree each. तो एक ट्रायंगल है, ठीक है, ये ट्रायंगल इक्विलेटरल है। इक्विलेटरल ट्रायंगल होने का मतलब होता है कि ये साइड, ये साइड और ये साइड, तीनों के तीनों साइड्स आपस में क्या हैं, इक्वल हैं, ये हमें बता रखा है, ठीक है। हमें प्रूफ करना है कि ये सारे के सारे एंगल, जितने भी एंगल हैं ये सब 60 डिग्री होंगे। तो हमें पता है इसमें कि A B is equals to B C is equals to A B is equals to B C is equals to A C, ठीक है, ये तीनों आपस में इक्वल हैं। तो इसको हम लोग क्या मान लें, इनको हम लोग, ठीक है, ये साइड्स हो गई, इसको मानने की जरूरत है, साइड्स हैं। अब हमें पता है कि angle opposite, angle opposite to equal sides, angle opposite to equal sides are equal, ठीक है, angle opposite to equal sides are equal, यानी कि अगर ये वाली साइड और ये वाली साइड इक्वल है तो इस एंगल, इस साइड के सामने ये वाला एंगल, इस साइड के सामने ये वाला एंगल और इस साइड के सामने ये वाला एंगल, ये तीनों एंगल आपस में क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। और हमें ट्रायंगल सम प्रॉपर्टी पता है कि सारे के सारे जितने भी एंगल्स होते हैं उन सब एंगल्स का सम क्या होता है, 180 डिग्री। इसमें आप लिख दीजिए angle sum property. Angle sum property के अकॉर्डिंग सबका सम 180 डिग्री होता है। तो इन तीनों को हम लोग क्या मान लें, x मान लें तीनों को, तो x plus x plus x, ये तीनों x हैं, इनको हम मान लेते हैं 180 डिग्री। तो तीन x हो गए, इनको हम मान लेते हैं three x is equals to one eighty degree. तो x क्या हो जाएगा, x is equals to one eighty upon three, तो इसका क्या थ्री सिक्स जा एटीन, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आ गई, x की वैल्यू आ गई 60, यानी कि तीनों के तीनों एंगल क्योंकि आपस में इक्वल हैं तो एंगल A और एंगल B, ठीक है, एंगल C, तीनों के तीनों क्या हो जाएंगे, 60 डिग्री हो जाएंगे। तो एंगल ए बी सी तीनों के तीनों हमारे आ गए 60 डिग्री, ठीक है, तीनों एंगल 60 डिग्री हो गए। हमारी एक्सरसाइज हो गई कंप्लीट। अच्छा लगा है अगर वीडियो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करिए। Thank you.